समाजवधी पार्टी के राष्ट्य महासच्चिव आजम खान इस वक्त अस्पताल में भरती हैं पिछले कई सालों से आजम खान के उपर से मुसीबत हटने का नाम नहीं ले रही कभी अलग-अलग मुकदमों में उन्हें जेल में रहना पड़ा तो कभी कोरोना वाइरस की वज़े से अस्पताल में भरती होना पड़ा लेकिन इन सभी हालातों में अगर कोई समानता रही तो वो है समाजवादी पार्टी के सर्वे सर्वा मुलायम सिंग यादव के परिवार के साथ उनका लगा यो ही नहीं मैं मैं बन जाता हूँ रोज पहले केरन का छोड ढूमने निकल जाता हूँ दूप चाओं दिन रात की परवा किये बिना पढ़ता जाता हूँ तब कहीं उस उन्दा अनुभाव को दुनिया तक पहुचा पाता हूँ यो ही नहीं मैं रजनी कंधा बन जाता हूँ यो कि हर हाल में मुलायन सिंग्यादव का परिवार आजम खान के साथ कड़ा नज़र आया आज आज आजम खान अस्वते का फ़ताल में हैं और तरह तरह के अफवाहें बीच भीच में आजम खान को ले कर आ रही है मगर इन तमाम अफवाहों को दूर करते हुए आजम खान के स्वास्त पर धिहान देते हुए समाजवादी पार्टी और मुलायम सिंग यादव का पूरा परिवार एक साथ दिख रहा है आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आजम खान समाजवादी पार्टी और मुलायम सिंग यादव के परिवार के लिए कितनी एहमियत रखते हैं कि आजम खान का मेडिकल बुलिटेंड खोद अखलिश यादव और समाजवादी पार्टी के ओफिशल ट्विटर पर समय समय पर ट्वीट हो रहा है मुलायम सिंग यादव के परिवार के लोगों की ड्यूटी लगाए गई है कि आजम खान के स्वास्त में कोई कमी ना छोड़े जिससे ये साफ है कि आजम खान पर कोई भी मुसीबत जब भी आती है तो उनके साथ सबसे ज़्यादा मुलायम सिंग यादव का परिवार खड़ा दिखाए देता है न्यूस नशाओ